Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं सर्कल्स, और ये इसका पार्ट टू वीडियो है। कुल मिलाकर geometry का आठवां पार्ट है। जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे भी बताया था, geometry एक वास्ट टॉपिक है। इसमें चार क्वेश्चंस आपके आते हैं पच्चीस से, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूं तो सर्कल्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज्यादातर देखा गया इन चार प्रश्नों में सर्कल्स के सवाल ज्यादा देखे गए हैं। तो इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा Chords से रिलेटेड, ठीक है, थ्योरम्स जिसके डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका फ्री ऑफ कॉस्ट में SSC CGL and CHSL का प्रिपरेशन चल रहा है। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं स्टार्ट करता हूं सर्कल्स को। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये दूसरा वीडियो है। पार्ट वन में जो कुछ थ्योरम्स हमने देखे थे वो एंगल्स के ऊपर ज्यादा हमारा फोकस था। अब ये पार्ट टू वीडियो है जिसमें हम Chords के ऊपर फोकस रखेंगे। तो आप लोग हेडिंग डाल सकते हैं अपने नोटबुक पर सर्कल्स। अब हम Chords डिस्कस करेंगे, यानी जीवा के बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। एक थ्योरम जो मैंने आपको पिछले ही वीडियो में बताया था उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि देखिए, अगर आप किसी भी कॉर्ड के मिड पॉइंट को जोड़ते हैं, ये ए बी क्या है, एक जीवा है, कॉर्ड है। इस कॉर्ड का मध्य बिंदु यानी एम को अगर मैंने जोड़ दिया, ओ से मैंने इसके यानी कि केंद्र से मैंने इस जीवा के मध्य को जोड़ दिया, तो यही जीवा क्या होता है, इस पर लंब भी होता है और लंब होने के साथ साथ इसको बराबर दो हिस्सों पर बांटता है, ठीक है। ऐसा कैसे हुआ, तो ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, आप यहाँ पर कॉन्ग्रुएंसी के जरिए इसको प्रूव कर सकते हैं। क्योंकि देखिए अगर मैंने यहाँ पर जो बातें कही उसमें आप देखेंगे कि यहाँ एम जो है इसका मध्य बिंदु है। अगर मध्य बिंदु है तो ए एम बराबर एम बी होगा, बराबर ओ ए ओ बी के बराबर होगा, क्योंकि ओ ए ओ बी क्या है, दोनों के दोनों रेडियस है। साथ में आप देख रहे हैं ये जो ओ एम है ये लेफ्ट वाले ट्रायंगल और राइट वाले ट्रायंगल में कॉमन हो गया, तो यहां से ओ एम बी ट्रायंगल जो है, ओ एम बी ट्रायंगल और O M A triangle S S S congruency से सर्वांगसम हो गया। सर्वांगसम होने के साथ साथ ये एंगल ये एंगल बराबर हो गया, साथ में ये दोनों एंगल भी बराबर हो गए। अगर ये दोनों एंगल बराबर है तो 90 डिग्री होने के अलावा कोई चांस यहां बचता नहीं है, क्योंकि पूरा का पूरा स्ट्रेट लाइन है और आप जानते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन में एंगल हमेशा 180 डिग्री बनता है, और अगर ये दोनों इक्वल हो गए तो यहाँ 90 डिग्री, यहाँ 90 डिग्री बनेगा। कहने का मतलब ये कि अगर आप केंद्र से किसी भी जीवा के मध्य बिंदु को जोड़ते हैं तो यहां पर ये इससे लंब भी होता है, O M perpendicular to A B हो जाता है। इसका कन्वर्स भी ट्रू है कि अगर आप यहां पर किसी जीवा के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को बनाएं तो वो हमेशा केंद्र से पार होता है। अगर आप किसी जीवा के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यानी कि इसका लंब द्विभाजक बनाए तो ये केंद्र से ही पार होगा। इस बात का भी आप नोट करके रखिएगा। चलिए अब जैसे ही आपने इस थ्योरम को देख लिया तो अब यहां से कुछ क्वेश्चंस मैं डिस्कस कर लेता हूं, और जैसे जैसे नए नए सवाल आएंगे तो और भी थ्योरम मैं आपको बताते चलूंगा, ठीक है। चलिए इस सवाल को देखते हैं। In a circle of radius 13 centimeters, a chord is at a distance of 5 centimeters from the center. What is the length of the chord? देखिए सिंपल आपको राइट एंगल ट्रायंगल जो मैंने बताया है ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री में हमने इसके ट्रिपलेट्स के बारे में डिस्कस किया था, तो डायरेक्टली ट्रिपलेट का आप यूज करते हुए इस सवाल को उत्तर दे सकते हैं। कैसे? क्योंकि यहां पर दिया हुआ है अगर एक सर्कल है, इस सर्कल में एक Chords है और इस सर्कल का रेडियस दिया हुआ है आपको तेरह, तो रेडियस यहां तेरह दिया हुआ है, साथ में इस सर्कल का केंद्र से इसकी दूरी दी हुई है, ठीक है, Chords का डिस्टेंस दिया हुआ है सेंटर से। तो जब भी डिस्टेंस होता है तो आपको समझना होगा डिस्टेंस हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। मतलब यहां से अगर मैं लंब बना दूं, एक लंब बना दूं, तो ये लंब जो है पांच सेंटीमीटर की दूरी पर है। इसका कन्वर्स भी ट्रू है कि अगर आपने यहां से एक लंब बनाया, अगर आपने एक लंब बनाया तो ये इसको Chords को दो बराबर हिस्सों में बांटता है, सबसे पहली बात। तो अगर मान लो कि ये ओ है, ये एम है और ये ए बी Chords है, तो पांच बारह तेरह, पांच बारह तेरह जो है ट्रिपलेट होता है, जिसमें से पांच दिया हुआ था आपको ये वाला परपेंडिकुलर, तेरह आपको दिया हुआ था हाइपोटेन्यूज, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया क्योंकि लंब है। तो ये जो छोटा सा पार्ट है एम बी, इसका वैल्यू कुछ और नहीं होगा, बारह होगा, क्योंकि पांच बारह तेरह ट्रिपलेट होता है। और जैसे ही ये एम बी बारह हो गया तो ए एम भी बारह होगा, और पूरे के पूरे Chords की लंबाई ही तो निकालनी थी, तो लंबाई कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, चौबीस यहाँ पर सही उत्तर है। ठीक है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना, फटाफट आंसर देने के चक्कर में पांच बारह तेरह ट्रिपलेट होता है, बारह दिखा तो बारह को मार्क करके आगे मत बढ़िएगा, थोड़ा सा यहाँ पर चौकन्ना भी होना जरूरी है, ठीक है, तेज होने के साथ साथ। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, यहाँ पे दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर रेडियस है, लेंथ ऑफ Chord जो है अड़तालीस है, अब डिस्टेंस पूछा जा रहा है, तो यहां पर भी ट्रिपलेट है वैल्यूज, ठीक है, ट्रिपलेट वैल्यूज है तो ट्रिपलेट वैल्यूज को यूज करेंगे, नहीं है तो पाइथागोरस थ्योरम आपको यूज करना पड़ता है। यहां दिया है रेडियस जो है वो कितना है, पच्चीस है, साथ में बोला गया Chord की जो लंबाई है वो कितनी है, अड़तालीस है, अड़तालीस सेंटीमीटर की है। तो अगर आप यहां से परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएं, परपेंडिकुलर मतलब लंब होने के साथ साथ इसको बाइसेक्ट भी करें तो वो सेंटर से पास होगा और यही इसकी दूरी हो जाती है। मतलब आप अब आपको OM निकालने को कहा गया, ये AB जो Chord है इसकी लंबाई अड़तालीस आपको दी गई है, तो अगर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो यहां से MB का वैल्यू चौबीस होगा और चौबीस और पच्चीस देखते साथ आपको समझना होगा कि यहां पर ट्रिपलेट वैल्यू सेट है। कौन सा ट्रिपलेट वैल्यू है, सात चौबीस पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस सेट करके रखा हुआ है। तो ये जो सात है ये तीसरा साइड हो जाएगा, मतलब OM का वैल्यू सेवन आ जाएगा। अगर आपको ट्रिपलेट वैल्यू याद नहीं है तो आपको पाइथागोरस थ्योरम पूरा का पूरा यूज करना होगा, पच्चीस का स्क्वायर माइनस चौबीस का स्क्वायर का अंडर रूट, जिससे कि यहां पर सात ही आने वाला है। बट ज्यादा आसान है कि ट्रिग्नोमेट्री के सेकेंड वीडियो में जहां पर हमने सारी चीजें डिस्कस की है, triplet values, right angle triangle जो होता है उसमें ट्रिपलेट वैल्यूज जो हमने सीखा है उसको यूज करना जरूर सीखिए, क्योंकि इससे आपका टाइम बचता है एग्जाम में। तो केंद्र और जीवा के बीच की दूरी कितनी है, सात है। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया।
तीसरा सवाल है आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, ए बी और C D are two parallel chords of a circle such that A B is equal to 6 and C D is equal to twice A B. Both chords, both chords are on the same side of the centre. If the distance between them is equal to 1/4 the length of CD, then what is the radius of the circle? देखिए सवाल में जब तक डायग्राम नहीं दिया तो डायग्राम बनाना अनिवार्य हो जाता है, तभी जाकर आप सवाल को सॉल्व कर पाएंगे। तो मैं यहां पर एक सर्कल बना लेता हूं इस तरीके से, सेंटर है सर्कल का। अब ए बी जो है ये 6 सेंटीमीटर्स है, तो ए बी जो है ये 6 सेंटीमीटर्स हो गया, और सी डी जो है वो ए बी का दुगना है, मतलब ये अगर सी डी है तो ए बी का दुगना होगा। अब ए बी बराबर कितना था भाई, ए बी बराबर दिया हुआ था 6 सेंटीमीटर्स, और सी डी बराबर कितना है, इसका दुगना है, मतलब ये 12 सेंटीमीटर्स हो जाएगा, बराबर। दूसरी बात, ये सेंटर के एक ही दिशा पर है, मतलब ऐसा मत बनाना कि ए बी यहां तो सी डी दूसरे तरफ, दोनों एक ही दिशा में है तो एक ही दिशा में बनाना है। साथ में दोनों जीवा के बीच की दूरी आपको निकालनी है और समानांतर है, समांतर का मतलब ये पैरेलल लाइंस है और इसके बीच की दूरी है, अच्छा इसके बीच की दूरी भी दी हुई है। तो अगर मैं यहां से लंब बनाऊं तो लंब जो होगा पहले वाले के साथ साथ दूसरे वाले से भी लंब होगा, क्योंकि ये दोनों जीवाएं क्या है, ये दोनों के दोनों जीवाएं जो है ये समांतर है, पैरेलल है। तो अगर लंब बन रहा है तो दोनों के दोनों पर बनेगा। अब मैं मान लेता हूं इस पॉइंट को एम और इस पॉइंट को एन, तो जो एम एन डिस्टेंस है ये सी डी का एक चौथाई है। अब सिंपल सिंपल सी बातें देखिए, सबसे पहली बात दिया है सी डी कितना है, 12 है। अगर सी डी 12 है तो इन दोनों के बीच की दूरी जो है इसका एक चौथाई है। एक चौथाई करने का मतलब कितना, तो 3, मतलब इन दोनों के बीच की दूरी है 3। सवाल में क्या निकालना है, रेडियस ऑफ द सर्कल। अब देखिए रेडियस कैसे निकाला जाए, इस रेडियस को हम यहां से दो तरीके से देख सकते हैं। अगर ये ओ है, यहां से ओ बी भी रेडियस होगा और ओ डी भी रेडियस होगा, ये आर तो ये भी आर, यहां तक क्लियर है। देखिए जो ओ एन है, इस ओ एन को मैं मान लेता हूं एक्स, थोड़ी देर के लिए हम क्या कर लेते हैं, ओ एन को मान लेते हैं एक्स। अब यहां से दो आपको ट्रायंगल दिख रहे होंगे, राइट एंगल ट्रायंगल, एक ओ एम बी है और एक ओ एन डी है। इन दोनों पे आपको पाइथागोरस थ्योरम लगाना होगा। देखिए अगर ट्रिपलेट वैल्यू सेट होता तो यहां पर रूट वगैरह नहीं आता, तो वहां पे हम डायरेक्टली ट्रिपलेट वैल्यू यूज करते हैं। लेकिन जब ट्रिपलेट वैल्यू सेट नहीं है, ऐसे कंडीशन में आपको ट्राई-, अ, पाइथागोरस थ्योरम यूज करना जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो आइए यहां पर पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं। उसके पहले आप समझ सकते हैं कि ए बी का वैल्यू अगर 6 है तो यहां से एम बी का वैल्यू 3 होगा, ए एम का वैल्यू भी 3 होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर बनाया तो परपेंडिकुलर ही इसको बाइसेक्ट भी करता है। मिड पॉइंट पर जोड़ा तो परपेंडिकुलर होगा और परपेंडिकुलर बनाया तो ये इसको बाइसेक्ट करेगा, यही थ्योरम। अब दूसरा वाला अगर हम य-, यहां पर परपेंडिकुलर बना रहे हैं तो परपेंडिकुलर बनाने के साथ साथ इसको बाइसेक्ट करेगा, मतलब ये 12 था तो ये 6 होगा, यहां से यहां तक का डिस्टेंस भी 6 होगा। तो दोनों ट्रायंगल में एक साथ हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। तो पहले वाले ट्रायंगल से आर स्क्वायर बराबर, पहला वाला ट्रायंगल मतलब ये ओ एम बी ट्रायंगल से राइट, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो ये एक 3 है, दूसरा 3 प्लस एक्स है, ये आपको दिखाई दे रहा है 3 है, ये एक्स है, तो ये हो जाएगा 3 स्क्वायर प्लस 3 प्लस एक्स का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर। दूसरे वाले ट्रायंगल, छोटे ट्रायंगल में देखेंगे ओ एन डी, इसमें अगर एक 6 है तो दूसरा एक्स है, तो ये हो जाएगा 6 का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर।
अब दोनों को इक्वेट करके सबसे पहले तो आप x निकाल लीजिए। एक बार x निकल जाएगा तो रेडियस निकालना भी कोई बड़ी बात नहीं है, x को सब्स्टिट्यूट करके आप रेडियस निकाल सकते हैं। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ रही है? तो देखिए यहां से ये हो जाएगा नाइन प्लस ये बन जाएगा nine plus x square plus six x, ये हो जाएगा भाई छत्तीस प्लस एक्स का स्क्वायर। तो देखिए एक्स का स्क्वायर यहां भी है, एक्स का स्क्वायर यहां भी है, दोनों कट जाएंगे। मतलब सिक्स एक्स बराबर कितना, तो हो जाएगा छत्तीस माइनस ये नौ प्लस नौ अट्ठारह, दूसरे तरफ जाएगा तो अट्ठारह आएगा। मतलब x का वैल्यू भी तीन है, मतलब x भी तीन आया, मतलब इस x का वैल्यू आप लिख सकते हैं तीन। जैसे ही तीन आया तो यहां से आप चाहे पहला इक्वेशन यूज करिए चाहे दूसरा इक्वेशन यूज करिए, इससे आपका रेडियस निकल जाएगा, क्योंकि दोनों इक्वेशन में एक ही बात पता चल रहा है, छह का स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर, यहां भी छह का स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर, तो आर स्क्वायर कुछ और नहीं है, छह का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर है। अब रेडियस निकालना है तो रेडियस इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा, मतलब तीन के स्क्वायर को कॉमन निकालेंगे तो बाहर तो तीन आएगा क्योंकि स्क्वायर रूट है ना, तो तीन का स्क्वायर यहाँ भी है, तीन का स्क्वायर यहाँ भी है, बाहर निकाल लेते हैं तो बाहर तीन आ जाएगा। एक बार तीन बाहर आ गया तो यहाँ दो का स्क्वायर बचा हुआ है मतलब चार, यहाँ एक का स्क्वायर बचा हुआ है मतलब एक, चार प्लस एक हो गया पांच, मतलब रूट पांच अंदर रह जाएगा, तीन बाहर आ जाएगा, तो तीन रूट पांच जो है इसका उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है? ठीक है, तो थ्योरम एक ही है लेकिन इस पर सवाल अनेक बनाए जा सकते हैं, तो आप थ्योरम को पकड़ के रखिए, चाहे सवाल कैसा भी बने आपसे बन जाएगा। अगला सवाल यहां दिया हुआ है, in a circle with centre O radius 10 centimetre, PQ and RS are two parallel chords of length x and 12 centimetres respectively and both chords are on opposite sides of the centre. Opposite sides बोला गया। If the distance between PQ and RS is 14 centimetre then find the value of x. देखिए जब यहां पर अब इंटीग्रल वैल्यूज पे आ गए सवाल, तो अब यहां पर आप ट्रिपलेट वैल्यूज के बारे में सोचने की कोशिश करिए, जरूर ट्रिपलेट वैल्यूज सेट करके रखा है एग्जामिनर ने। तो यहां से अगर सर्कल बनाया गया, ये सेंटर है, सेंटर के एक तरफ एक कॉर्ड और सेंटर के दूसरे तरफ दूसरा कॉर्ड है, साथ में ये दोनों के दोनों है समांतर जीवा यानी कि पैरेलल Chords है, मतलब अगर एक कॉर्ड कुछ इस प्रकार होगा तो दूसरा कॉर्ड यहां पर इस प्रकार इस तरीके से रहेगा, और ये दोनों पैरेलल Chords है, मतलब ये दोनों समानांतर रेखाएं हैं। तो पहला वाला जो कॉर्ड है, अच्छा ठीक है, इसका रेडियस 10 सेंटीमीटर दिया है। 10 सेंटीमीटर का मतलब अगर मैं मान लूं ये ए बी है, ये सी डी है, मतलब ये जो ओबी का लेंथ ले लिया जाए या ओडी का लेंथ ले लिया जाए, दोनों के दोनों रेडियस है, तो वृत्त जो है चाहे आप ओबी की बात करिए या ओडी की बात करिए, दोनों के दोनों 10 सेंटीमीटर होंगे। यहां तक आप मेरी बातों से सहमत होंगे। साथ में दिया हुआ है इन दोनों के बीच का जो दूरी है, अब देखिए दूरी हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है, तो मैं ऐसे परपेंडिकुलर की बात करता हूं जो यहां पर केंद्र से पास हो, क्योंकि हमारा फायदा वही है, जब केंद्र से पार होगा तभी जाके क्वेश्चन बनेगा। तो मैं यहां पर एक ऐसा लंब बना लेता हूं जो कि ए बी और सी डी के लंब यानी कि डिस्टेंस को बताने के साथ साथ, परपेंडिकुलर डिस्टेंस को बताने के साथ साथ केंद्र से भी पार हो रहा है। तो एम एन जो है ये ओ से पार हो रहा है। इसका जो दूरी है वो कितना दिया हुआ है, 14 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो यहां से यहां तक का पूरा डिस्टेंस 14 है। अब सवाल को थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा।
एक जो है इसका लेंथ x है, दूसरे का 12, तो मान लेते हैं इसका लेंथ 12 है, कितना 12 है, इसका लंबाई हम मान लेते हैं x है, इतना पूरा लंबाई, ठीक, यहाँ से ए से लेकर बी तक की जो लंबाई है ये 12 है, यहाँ सी से लेकर डी तक की लंबाई जो है, अच्छा ठीक है, ये x है, ये 12 है। आपको निकालना है x का मान। देखिए बहुत सिंपल तरीके से समझिएगा, 6 है और यहाँ पर 10 है, 6 और 10 देखते साथ समझ में आता है यहाँ पर 8 होगा, क्योंकि देखिए अगर मैं देखूं यहाँ पर 6 और 10, इसका जो रेशियो लिया जाए तो 6 और 10 2 से कटेगा तो यहाँ 3 आएगा, यहाँ 5 आएगा, और 3 4 5 जो है ट्रिपलेट होता है। क्या होता है? 3 4 5 ट्रिपलेट होता है। 3 का दुगना किया जाए तो 6 आएगा, 5 का दुगना किया जाए तो 10 आएगा, मतलब ये जो 4 है इसका भी दुगना करोगे तो 8 आएगा। इसी प्रकार मैंने कहा कि अगर यहाँ 6 है 10 है तो यहाँ 8 आने के अलावा कोई दूसरा चांस नहीं है। इसी तरीके से अगर यहाँ 8 है, पूरा का पूरा कितना है, 14 है। अब भाई यहाँ M से लेकर N तक का डिस्टेंस 14 है, जिसमें से ON का डिस्टेंस 8 हुआ तो OM के लिए कितना बचा, 14 माइनस 8, मतलब कि यहाँ पर 6 सेंटीमीटर का डिस्टेंस हो जाएगा। अब फिर से इसी ट्रिपलेट को यूज करेंगे, 6 8 और 10, जिसमें से एक साइड 6 है एक 10 है, तो ये बचा हुआ MB जो होगा ये 8 होना चाहिए। अब अगर MB 8 है तो AM भी 8 होना चाहिए, क्योंकि भाई परपेंडिकुलर आपने बनाया सेंटर से, तो ये बराबर बराबर हिस्से में बांटेगा, जितना AM उतना MB, और AM भी 8 है MB भी 8 है, तो पूरा का पूरा x हो जाएगा 16। तो ये जो दूसरा वाला आपको यहाँ पर Chords दिया हुआ है, इसका मान जो है यानी कि इसके लंबाई की बात करें तो 8 प्लस 8 यानी 16 हो जाएगा। डी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? तो चाहे यहाँ पर ट्रिपलेट सेट नहीं किया है पिछले सवाल में जैसा था, जिसमें आपको पाइथागोरस थ्योरम यूज करना पड़े, सेम साइड में हो, ठीक है, या ऑपोजिट साइड में हो, यहां पर ट्रिपलेट यूज करके कैसे सॉल्व करना है, सारी चीजें आपको यहां पर क्लियर हो गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। यहां पर देखिए दिया हुआ ओ केंद्र वाले एक वृत्त की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर दी है, पीक्यू तथा पीआर जो है वो 12-12 सेंटीमीटर की जीवाएं हैं, पीओ जो है वो क्यूआर जीवा को बिंदु एस पर काटती है, तो ओएस की लंबाई क्या है ज्ञात करिए। देखिए इस सवाल को हम समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, और इस पैटर्न में और क्या सवाल बन सकता है वो भी मैं आपको समझा दूंगा इसी सवाल के जरिए, ठीक है। ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। सबसे पहली बात देखिए ना, circle with 10 centimetre radius, मतलब कि देखिए एक सर्कल है, फिगर नहीं है तो फिगर बनाना होगा, जिसका सेंटर दिया हुआ है ओ, सेंटर दिया हुआ है ओ, पी क्यू पी आर दो Chords है, तो मैं मान लेता हूं पी इस पॉइंट पर है, पी क्यू और पी आर दो Chords है इस तरीके से, तो ये पी क्यू है, ये पी आर है, ठीक है, दो Chords है, दोनों का लंबाई जो है वो 12 सेंटीमीटर है, ये भी 12 सेंटीमीटर, ये भी 12 सेंटीमीटर। आपको दूसरी बात दी हुई है कि पीओ जो है इंटरसेक्ट करता है क्यूआर को, तो मतलब कि पीओ जो है ये क्यूआर को इस तरीके से यहां पर इंटरसेक्ट करता है। ये जो पॉइंट दिया हुआ है ये एस दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एस दिया हुआ है। ओएस की लंबाई आपको निकालना है, इस ओएस को मैं एक्स मान लेता हूं, जो लंबाई आपको निकालनी है OS ये हो जाएगा x। अब देखिए क्या इस ट्रायंगल में आप देख सकते हैं, यहाँ पर दो ट्रायंगल बन रहा है एक्चुअली, एक है OQ triangle और एक OR triangle. यहाँ पर आप क्या फाइंड कर सकते हैं कि ये जो जो ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल बना QOP और POR, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है। क्यों कॉन्ग्रुएंट है? इसलिए क्योंकि ये OQ और OR दोनों के दोनों रेडियस है, इक्वल हो गए। OP और OP दोनों कॉमन है, दोनों ट्रायंगल में इक्वल हो गए। साथ में PR, सॉरी PQ और PR दोनों के दोनों Chords इक्वल है, मतलब SSS कॉन्ग्रुएंसी से ये कॉन्ग्रुएंट हो गए। या आप ऐसे भी देख सकते हैं कि सिमेट्रिक फिगर है, अगर मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से काटूं तो सिमेट्रिक फिगर है, मतलब जो फिगर ऊपर वो फिगर नीचे, क्योंकि आपने यहाँ ओपी को जोड़ा है, इसके ऊपर भी 12-12 दिया था और यहाँ पर ये दोनों इक्वल है, मतलब ये एक तरीके से सिमेट्रिक फिगर। इसी के तहत अगर मैं यहाँ पर इस Chord को जोड़ दूं तो ये 90 डिग्री पर काटेगा, क्योंकि आपने देखा कि यहाँ पर जो फिगर है वही फिगर नीचे है, तो 90 डिग्री होने के अलावा दूसरा कोई चांस यहाँ पर नहीं है। तो जैसे ही 90 डिग्री हुआ तो आपको समझना होगा कि यहाँ पर QS और SR जो है दोनों इक्वल भी होंगे, क्योंकि ये एक Chord है QR, और अगर सेंटर से आप 90 डिग्री बना रहे हैं तो यहाँ पर ये दोनों इक्वल इक्वल कटेंगे। ठीक है, यहाँ पर दो तरीके के सवाल बन सकते हैं, या तो आपको QR की लंबाई पूछी जा सकती है, या यहाँ पर जो सवाल बना हुआ है जिसमें आपको OS पूछा गया है। तो अभी जो सवाल है पहले उसको मैं समझा देता हूं, लास्ट में आपको बता दूंगा QR कैसे निकालना है, वो भी सिंपल ही है। देखिए अगर मैं यहाँ पर आपको एक बात मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि OS को हमने लिया है x, अगर OS लंबाई को हमने x मान लिया तो ये जो SP लंबाई है ये 10 माइनस एक्स होगा, होगा कि नहीं होगा? SP जो लंबाई है 10 माइनस एक्स होगा। क्यों होगा? क्योंकि इस वृत्त की त्रिज्या जो है वो 10 सेंटीमीटर है, यानी OP की लंबाई 10 सेंटीमीटर है। तो दो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहे होंगे, QOS triangle और QPS triangle, ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है क्योंकि ये लंब है। तो इस QS जो कि कॉमन चीज है इसके ऊपर ध्यान दीजिए, QS का स्क्वायर पाइथागोरस थ्योरम से आप लिख सकते हैं QS का स्क्वायर हो जाएगा, ये OQ जो है, OQ की लंबाई है 10 क्योंकि ये रेडियस है, तो इसको मैं लिख सकता हूं 10 का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर। पाइथागोरस थ्योरम लगाना है सिंपल, पाइथागोरस थ्योरम, जहां राइट एंगल ट्रायंगल दिखा वहां पाइथागोरस थ्योरम लगाइए। QS जो है दोनों राइट एंगल ट्रायंगल में कॉमन है, तो QS square यहां से आ जाएगा 10 का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, दूसरे तरफ से आ जाएगा 12 का स्क्वायर माइनस ऑफ 10 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। यहां से x निकल जाएगा कि नहीं? अगर x एक बार निकल गया, एक बार x आपने यहां से निकाल दिया तो सवाल जो है बहुत आसान हो गया, क्योंकि x तो निकल ही जाएगा। ठीक है, तो हमारा जो सवाल है यही खत्म हो जाएगा क्योंकि OS ही निकालना था जो कि हमने x माना है। दूसरा सवाल जो मैंने आपको बताया कि QR के ऊपर अगर प्रश्न आ गया तो उससे एक स्टेप आगे बढ़ना पड़ेगा। x का मान आने के बाद x को आप यहां डालिए, जितना QS है उसका दुगना जो है वो QR होगा क्योंकि सिमेट्रिक फिगर है, जितना QS उतना SR, तो QS का दुगना करने से QR का वैल्यू निकल जाएगा। क्लियर है? चलिए सॉल्व करते हैं। ये है भाई 10 का स्क्वायर दूसरे तरफ भेज देते हैं तो 12 का स्क्वायर माइनस 10 का स्क्वायर हो जाएगा। ये 10 माइनस एक्स का स्क्वायर इधर ले आते हैं तो 10 माइनस एक्स का होल स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बराबर। ये हो जाएगा 144 माइनस 100 मतलब कितना 44। इसके ब्रैकेट को खोले तो आ जाएगा 100 plus x square minus twenty x और यहां पर आ जाएगा आगे माइनस का एक्स स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लीजिए क्योंकि ये जो एक्स स्क्वायर है ये एक्स स्क्वायर इसको काट देगा, और अगर ये ट्वेंटी एक्स है, ट्वेंटी एक्स बराबर क्या हुआ, 100 माइनस का 144 होगा, 100 माइनस 44 होगा, 100 माइनस 44 मतलब यहां पर 56 आ जाएगा। 56 का मतलब 20 से काटेंगे, 10 2 से काटेंगे इसको तो यहाँ 10 आ रहा है, यहाँ 28 आ रहा है, मतलब x का वैल्यू क्या है तो 2.8 है, x का वैल्यू है 2.8। तो यहां पर उत्तर खत्म हो गया। अब मैंने आपको बताया था लास्ट में ये भी बताऊंगा कि क्यूएस को कैसे निकालना है, क्यूआर को कैसे निकालना है। देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप यहां पर देखें कि इसका वैल्यू क्या है 2.8 है, तो आप देखिए यहां पर अगर मुझे क्यूएस चाहिए तो या तो आप यहां 2.8 डाल दीजिए, या आप देखिए एक वैल्यू 2.8 है, दूसरा वैल्यू यहां पर 10 है जो कि हाइपोटेन्यूज है। अगर मैं रेशियो लूं तो क्या कुछ काम बनेगा, पहले रेशियो लेकर देख लेते हैं। रेशियो लेने के लिए अगर मैं दोनों तरफ 10 से गुणा करूं तो ये बन जाएगा 28, ये बन जाएगा 100, और अगर मैं 4 से काटूं तो ये बन जाएगा 7, ये बन जाएगा 25। अगर ये 7 है 25 है तो बीच का वैल्यू आना चाहिए 24, 24। तो अगर आप देख पाए यहां पर 7 का यहां पर 0.4 टाइम्स हुआ, इसका भी 0.4 टाइम्स हुआ, तो 24 का भी 0.4 टाइम्स करना तो 9.6 आएगा। ये 9.6 किसका वैल्यू है, तो क्यूएस का वैल्यू है। आप चाहे तो यहां पर पूरा का पूरा वैल्यू निकाल सकते हैं, बट जब ट्रिपलेट वैल्यू सेट किया है एग्जामिनर ने तो ट्रिपलेट का यूज करना मत भूलिए। मैंने यहां पर ट्रिपलेट के जरिए तुरंत निकाल दिया कि तीसरा जो वैल्यू है 9.6 है। ये 9.6 क्या था, क्यूएस का वैल्यू था। तो अगर एग्जामिनर आपसे क्यूआर का वैल्यू पूछे तो क्या कर लेना, 9.6 का दुगना कर लेना, 9.6 का दुगना जो होता है वही इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? क्यूआर के ऊपर अगर पूछा गया तो भी आपसे बन जाएगा प्रश्न। तो ये आपके एग्जाम में पूछा हुआ है क्यूआर का मान भी और ओएस का मान भी। ओएस का मान मैंने आपको बता दिया, क्यूआर का मान कैसे निकालना है इसके ऊपर हमने डिस्कशन कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Two chords of a triangle AB and CD when produced meet at point P outside the circle. If AB is equal to 6, PB is equal to 5, find and PD is equal to 4, find the value of CD. देखिए intersection of chords and secant, इसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कशन किया था, तो उसी डायग्राम को एक बार और देख लेते हैं। तो इस डायग्राम में यदि आप देखें तो देखिए हो क्या रहा है। आपको मैंने बताया था यहां पर दो कॉर्ड है, एक एक कॉर्ड है एबी दो Chords है, एक Chords है ए बी, एक Chords है सी डी। ए बी सी डी अंदर मिले तो यहाँ पी पॉइंट पर मिले, ए बी सी डी को बढ़ाया गया तो यहाँ बाहर मिले पी पॉइंट पे। दोनों ही कंडीशन में एक चीज कॉमन है, ठीक है, फॉर्मूला, यहाँ पर भी फॉर्मूला यूज होता है, लेकिन यहाँ माइनस था, यहाँ प्लस था। लेकिन जब Chords की बात होती है तो यहाँ फॉर्मूला कॉमन हो जाता है दोनों में, और इस फॉर्मूले को आप बढ़िया से नोट बनाइएगा, जो कि है P A into P B is equal to P C into P D. P A multiplied by P B is equal to P C multiplied by P D. अब देखिए थोड़ा समझिएगा, ये पी है, पी ए का मतलब ये वाला लेंथ मल्टीप्लाइड बाय पी बी मतलब ये वाला लेंथ, साथ में पी यहां से जा रहा है तो पी सी और ये पी डी इसके इक्वल है। यहां पर भी आप देखेंगे तो पी ए का मतलब, पी ए का मतलब यहां से लेकर यहां तक का लेंथ, पी बी का मतलब यहां से लेकर यहां तक का लेंथ, पी सी का मतलब यहां से यहां तक का लेंथ और पी डी का मतलब यहां से यहां तक का लेंथ। तो P A multiplied by P B is equal to P C multiplied by P D. इस पॉइंट को बढ़िया से आप बनाइएगा नोट, चाहे आप इसको एक्सटेंड करके मीट करवाएं, चाहे आप इंटरनली मीट करवाएं, दोनों में P A into P B is equal to P C into P D होता है। जब ए बी और सी डी पॉइंट पी पर मीट करें, चाहे एक्सटर्नली चाहे इंटरनली, दोनों में ये थ्योरम फॉलो होता है। तो इस सवाल को देखते हैं, यहां पर दिया हुआ है किसी वृत्त में Chords ए बी सी डी को बढ़ाने पर वृत्त के बाहर बिंदु पी पर मिलता है। तो देखिए ए बी और सी डी को बढ़ाते हैं हम तो ये पॉइंट पी पर मिलता है। तो ए बी को बढ़ाया, देखिए बहुत ध्यान से डायग्राम बनाना क्योंकि आप ए बी को बढ़ा रहे हो तो ए बी इस तरीके से बढ़ेगा, बी यहाँ ए यहाँ पर, ऐसे मत करना गलती क्योंकि ए बी को बढ़ा रहे हो, साथ में सी डी को बढ़ा रहे हो तो सी यहाँ डी यहाँ, तो इस तरीके से बढ़ने पर यहाँ पर मिलेगा। ए बी का वैल्यू कितना है, छह है, पी बी का वैल्यू कितना है, पांच है, ए बी का वैल्यू छह, पी बी का वैल्यू पांच, साथ में पी डी का वैल्यू है चार, तो हो जाएगा चार। सी डी का वैल्यू फाइंड करना है तो सी डी को ले लेते हैं एक्स, सी डी को फाइंड करना था, सी डी को एक्स ले लेते हैं। तो देखिए बाहर से जब कोई पॉइंट बढ़ाने पर मिलता है तो P A multiplied by P B, P C multiplied by P D, P A का मतलब कितना, छह प्लस पांच करोगे तो ग्यारह आएगा, पी बी का मतलब हो गया पांच और पी सी का मतलब हो जाएगा एक्स प्लस चार और इसका वैल्यू कितना है तो पी डी का वैल्यू कितना है तो चार। तो देखिए बहुत सिंपल है कि x प्लस चार बराबर हो जाएगा पचपन डिवाइडेड बाय चार और चार से काटने पर कितना आ जाएगा तेरह दशमलव सात पांच। तो x का वैल्यू हो जाएगा भाई तेरह दशमलव सात पांच में चार माइनस कर लीजिए, नाइन पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा, नाइन पॉइंट सेवन फाइव यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर है? तो सिंपल है, चाहे एक्सटर्नली मीट करे चाहे इंटरनली मीट करे, पी ए इंटू पी बी बराबर पी सी इंटू पी डी होता है। इस चीज का नोट बनाइएगा। Next question, two chords A B and C D of a circle at point P inside the circle. A B बराबर सात है, पी सी बराबर दो है, ए पी बराबर चार है, तो सी डी का वैल्यू क्या है? देखिए अब ये दोनों इंटरनली मीट करते हैं, ए बी और सी डी जो है ये इंटरनली मीट कर रहे हैं, तो ए बी यहाँ पर इस तरीके से बना लेते हैं, सी डी यहाँ पर इस तरीके से बना लेते हैं। पॉइंट पी पर मीट कर रहे हैं, सच दैट ए बी का वैल्यू 7 है, तो ए बी का वैल्यू जो है वो 7 है। अब समझिएगा यहाँ से ए बी का पूरा का पूरा वैल्यू जो है वो 7 दिया हुआ है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का वैल्यू। पीसी का वैल्यू 2 है, तो पीसी यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक का वैल्यू 2 सेंटीमीटर है, ये भी दिया हुआ है। एपी का वैल्यू 4 है। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा चीजों को समझना, एपी मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का वैल्यू 4 सेंटीमीटर दिया हुआ है। पीबी का वैल्यू कितना होएगा, 3 हो जाएगा। तो अगर एपी 4 है, पूरा का पूरा 7 था, तो चार, 7 में से 4 माइनस करोगे 3 आ जाएगा। आपको सीडी निकालना है, पूरा का पूरा सीडी, तो पहले आप इस पीडी को निकाल लीजिए, क्योंकि 2 मल्टीप्लाइड बाय पीडी जो होगा ये पीए यानी कि 4 मल्टीप्लाइड बाय पीबी यानी कि 3 के बराबर होगा। मतलब पीडी का वैल्यू सीधा सीधा कितना आ गया, बारह बाय दो यानी 6 सेंटीमीटर। तो पीडी का वैल्यू है 6 सेंटीमीटर। आपको क्या निकालना था, सीडी निकालना था, तो सीडी हो जाएगा पी सी प्लस सीडी, मतलब 2 प्लस 6 मतलब कितना, तो 8 सेंटीमीटर। ठीक है, 8 सेंटीमीटर हो जाएगा सीडी का वैल्यू। तो चाहे दो Chords इंटरनली मीट करे या एक्सटर्नल पॉइंट पर मीट करे एक्सटेंड करने पर, दोनों कंडीशन में P A multiplied by PB is equal to PC multiplied by PD होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर दिया हुआ है बीसी का वैल्यू 6 है, बीसी मतलब इसका वैल्यू 6 सेंटीमीटर है, और एसी का वैल्यू मतलब एसी मतलब सी से लेकर ए तक का वैल्यू जो है 16 है, यहां से लेकर यहां तक। साथ में दिया हुआ है ओसी जो है परपेंडिकुलर है सीडी के, तो सीडी का वैल्यू क्या होगा यह बताना है। देखिए अगर समझिएगा इसको थोड़ा सा कि अगर मैं यहां से डीसी को बढ़ाकर इस तरीके से एक्सटेंड कर लूं पॉइंट ई तक, तो आप इस बात को समझिए कि ओसी जो है ये परपेंडिकुलर है किसके, डीई के। जब भी आप एक परपेंडिकुलर बनाते हैं किसी Chords पे, तो Chords को उसको दो पार्ट में ये डिवाइड करता है, मतलब जितना सीडी का लेंथ होगा उतना ही सीई का लेंथ होगा। तो परपेंडिकुलर होने के साथ साथ बाइसेक्टर हो जाता है। हमें सीडी का लेंथ निकालना था, तो अगर मैं सीडी को एक्स ले लूं तो पूरे के पूरे Chord का लेंथ हो जाएगा एक्स प्लस एक्स यानी 2x। तो अब यहां से आपको समझना है कि ये डीई एक Chord है, एबी दूसरा Chord है, दोनों के दोनों पॉइंट सी पर मीट कर रहे हैं। अगर ये दोनों के दोनों सी पर मीट कर रहे हैं तो x मल्टीप्लाइड बाय x मतलब कि x का स्क्वायर बराबर हो जाएगा BC मल्टीप्लाइड बाय CA मतलब कि 6 मल्टीप्लाइड बाय 16। तो x का मतलब क्या हुआ, x का मतलब हो गया square root of 6 multiplied by 16। 16 का स्क्वायर रूट 4 होता है, तो 4 रूट सिक्स जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो डी जो है इस सवाल का सही उत्तर है, option D is the correct answer for this question. यहां तक क्लियर है? Next question, find the length of the common chord of two circles with radii 30 centimetres and 40 centimetres whose centres are 50 centimetres apart.
देखिए भाई, common chords के ऊपर तीन तरह के प्रश्न बन सकते हैं। पहला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, ये common chords जो है कुछ इस तरीके से दिखता है, मतलब जैसे ही दो सर्कल इस प्रकार मीट करते हैं, दो सर्कल इस प्रकार मीट करते हैं, तो यहाँ पर जो common chord होता है वो इसको जोड़ने पर बनता है, ये आपका common chord होता है। तो इस common chord के ऊपर तीन प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं। पहला प्रकार ये है, ठीक है, तो इसमें देखिए क्या दिया हुआ है कि यहां से यहां तक की जो लंबाई है, ठीक है, आपको दिया हुआ है, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 50 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर है। एक जो है सर्कल की रेडियस जो है वो 30 है और दूसरे सर्कल की रेडियस जो है वो 50 है। आपको क्या निकालना है, जीवा की लंबाई, तो इस Chord की लंबाई निकालना है। तो मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये पी है, ये क्यू है। ये जो पॉइंट पर जाके मिला इसको मान लेते हैं आर, इसको मान लेते हैं आर। देखिए थोड़ा बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड चीजें नहीं। देखिए अगर आप इस सेंटर वाले लाइन को जोड़ दें तो इस पूरे के पूरे लाइन के ऊपर और नीचे वाले हिस्से जो हैं दोनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है, क्योंकि सिमेट्रिक फिगर है, क्योंकि जो ऊपर है वो नीचे है। तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं कि पी ए बी, ये बी होगा, और, अ, क्यू ए बी, ये दोनों के दोनों जो है ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होंगे। कॉन्ग्रुएंट होने की वजह से P R R Q equal हो जाएगा, साथ में ये 90 डिग्री बनाएंगे। अब देखिए यहां पर तीन तरीके के प्रश्न बन सकते हैं। पहला प्रश्न ये, जब यहां 90 डिग्री बना, क्लियरली आप देख सकते हैं ये एक्चुअली 40 है ना, ये 40 है, एक 30 है, एक 40 है, एक 50 है, तो 3 4 5 ट्रिपलेट होता है। तो ऐसे कंडीशन में यहां 90 डिग्री बन जाता है। अब आप भली भांति जानते हैं, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल्स, जहां मैंने आपको सिमिलैरिटी वाले वीडियो में बताया था कि जब 90 डिग्री ट्रायंगल में एक 90 डिग्री बनाते हैं पीआर, इस पीआर का वैल्यू निकालना बहुत आसान हो जाता है ऐसे कंडीशन में। पीआर का जो वैल्यू होगा वो कुछ और नहीं होता, इन दोनों 90 डिग्री वालों को मल्टीप्लाई कर लेना, 30 इंटू चालीस डिवाइडेड बाय इसको डिवाइड कर लेना 50, तो इससे वैल्यू आ जाएगा सीधा सीधा छह इंटू चार मतलब 24। आपका कभी भी वैल्यू आ जाए कि इस कॉमन यानी कि उभयनिष्ठ जीवा को निकालने के ऊपर आधारित प्रश्न आ जाए, तो पहला काम आपका ये होना चाहिए कि आप पीआर को निकालें। पीआर निकल गया तो यहाँ पर पीक्यू निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। पीक्यू जो है इसका दुगना हो जाएगा यानी 48 हो जाएगा, 48, ठीक है। तो हमेशा इस common chord वाले प्रश्न में पहले आप आधे Chord को निकालिए और आधा Chord यहाँ पर इस ट्रायंगल से निकल जाता है, इससे निकलने पर इसका दुगना करने पर पूरा का पूरा पीक्यू आ जाता है। तो फर्स्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर अगर ये वाला एंगल 90 डिग्री दिया है तो आप सिमिलैरिटी वाले वीडियो में जो राइट एंगल ट्रायंगल का सिमिलैरिटी के ऊपर आधारित जो कुछ रिजल्ट्स मैंने बताए थे उस रिजल्ट को यूज करके आप डायरेक्टली इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड पैटर्न ऑफ क्वेश्चन यहां पर इस तरीके से दिखाई पड़ेगा आपको। Two circles of radius 10 centimeters and 17 centimeters intersect each other at point A and B respectively. Distance between the centers is 21 centimeters. 21 centimeters. Then find the length of the common chord AB. तो अब देखिए यहाँ पर दो दो सर्कल्स है और इसमें एक common chord है इस तरीके से AB।
ये पॉइंट P पर मीट करता है, ये पॉइंट Q पर मीट करता है, तो ये P है, ये Q है, ठीक है। इस पॉइंट को मान लेते हैं R। आपको AB की लंबाई निकालनी है, तो कुछ बातें तो समझ ही चुके हैं कि ये ऊपर नीचे सिमेट्रिक फिगर होता है। अब ये पैटर्न टू क्वेश्चन है, इसमें आप देखेंगे तो अगर ये 10 है, यहां पर 17 है, ये 10 और 17 को देखते साथ आपके माइंड में वैल्यूज चलने चाहिए, ट्रिपलेट वैल्यूज। कुछ इस तरीके से आप कनेक्ट करिए 10, ठीक है, 17 और 21 को, कि यहां पर दो ट्रायंगल बन के आ जाए, राइट एंगल ट्रायंगल। तो मेरे दिमाग में ये वैल्यू चल रहा है 17 को देखते साथ 8 15 17, 8 15 17। अब क्योंकि यहां पर 10 है तो मैं 8 को यूज करते हुए यहां पर अगर 8 को दे दूं तो आप जानते हैं 8 6 और 10 ये भी ट्रिपलेट होता है। देखिए भाई 4 3 और 5, 3 4 5 ट्रिपलेट है ना, तो यहां पर 4 3 5 जो है ये भी ट्रिपलेट ही हुआ, 3 का दुगना यहाँ पर 8 जो है ये कॉमन हो जाएगा, मतलब इसकी लंबाई ए आर की लंबाई यदि मैं 8 ले लूं, एक तरफ मैं 6 दे दूं और दूसरे तरफ मैं यहाँ पर 6 और 15 दे दूं, तो सारी चीजें सेट हो रही है। 6 प्लस 15 जो है 21 है, साथ में राइट एंगल ट्रायंगल दोनों तरफ बन रहा है और दोनों तरफ राइट एंगल ट्रायंगल बनाना आना चाहिए हमें इस तरीके से। तो यहां पर ये 8 आ गया, ये 8 आपका common chords हो जाएगा ए आर। एक बार ए आर निकल गया तो ए आर का दुगना ए बी होता है, मतलब 16 जो है ये common chords हो जाएगा। पैटर्न टू क्वेश्चन समझ में आ गया। पैटर्न वन में ये ऊपर वाला एंगल 90 डिग्री था, पैटर्न टू में क्या हुआ, दो राइट एंगल ट्रायंगल को मिलाया, जिस तरीके से ट्रिपलेट सेट थे, कुछ हमने जोड़ घटाव करके इस तरीके से सेट किया कि इन दोनों को जोड़ने पर 21 बन रहा है और दोनों के दोनों राइट एंगल ट्रायंगल बने, ठीक है। पैटर्न थ्री कुछ इस तरीके से रहेगा जहां पर ये सारी चीजें काम करें ना करें, ठीक है। जब काम नहीं कर रहा है तो यहां पर सीधा सीधा पाइथागोरस थ्योरम ही आपको हेल्प करेगा। अब देखिए यहां पर दो सर्कल्स दिए हुए हैं, किसी भी तरीके से आपको ये हाइट निकालना है। अब यहां पर ये राइट एंगल ट्रायंगल दो होते हैं, यहां पर आपको जो वैल्यूज दिए हैं, पहले सर्कल का रेडियस यहां पर इसको 7 मान लेते हैं, इसको 5 मान लेते हैं, ठीक। इंटरसेक्ट करते हैं पॉइंट ए बी पर, तो अगर ये ए है ये बी है, ए बी का लंबाई आपको निकालने को बोला गया, तो इसको मैं पी मान लेता हूं, इसको क्यू मान लेता हूं, इसको आर मान लेता हूं। तो पहले हम क्या करेंगे, ए आर की लंबाई निकालने की कोशिश करेंगे। कैसे, इन दोनों के बीच की दूरी है 10 दी हुई कि नहीं, तो इसको पहले x मान लेते हैं, तो ये दूसरा आर क्यू जो है ये हो जाएगा 10 माइनस एक्स, या आर क्यू का वैल्यू हो जाएगा 10 माइनस एक्स, करेक्ट। तो ए आर का जो स्क्वायर है ये बराबर हो जाएगा 5 का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, 5 का square minus x square. R Q की वैल्यू हो जाएगी भाई 7 का स्क्वायर माइनस ऑफ 10 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, करेक्ट। अब 10 माइनस एक्स को दूसरे तरफ ले आइए तो 10 माइनस एक्स का होल स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 7 का स्क्वायर माइनस 5 का स्क्वायर। 7 का स्क्वायर 49 होता है, 5 का स्क्वायर 25 होता है, माइनस करने पर आएगा यहां पर 24। इस तरफ यदि आप देखें ये a माइनस बी का होल स्क्वायर है, अगर मैं इसको पूरी तरह से खोल दूं ब्रैकेट को तो यहां पर 10 का स्क्वायर मतलब 10 माइनस एक्स का स्क्वायर था ना, इसके जगह पे आ जाएगा 100 plus x square minus twenty x, correct है। तो इधर से आपको समझ में आएगा कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट जाएगा, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एक्स जो है इसके बराबर है। तो ट्वेंटी एक्स किसके बराबर हो गया, चौबीस को यहां पर भेज दोगे तो सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, दो से काटोगे तो दस है, ये बन गया थ्री पॉइंट एट। तो x का वैल्यू क्या आ रहा है, x का वैल्यू हो जाएगा थर्टी एट डिवाइडेड बाय दस, मतलब कितना, तो ये हो जाएगा उन्नीस डिवाइडेड बाय पांच, उन्नीस बाय पांच। तो देखिए ऑप्शन में जब स्क्वायर रूट दिया है मतलब यहां पर ट्रिपलेट वैल्यू सेट नहीं है, पूरी चीजें कैलकुलेट करनी होंगी। एक बार दस बाय उन्नीस बाय पांच आ गया x का वैल्यू, तो आप यहां पर फटाफट इसको कैलकुलेट करेंगे ए आर के वैल्यू को। तो ऐसे कंडीशन में कुछ और औपचारिकता बचती नहीं है, यहाँ पांच का स्क्वायर माइनस ऑफ उन्नीस बाय पांच का होल स्क्वायर आपको इसी तरीके से कैलकुलेट करना होगा। तो नीचे एलसीएम आ जाएगा पच्चीस का, पच्चीस इंटू पच्चीस सिक्स ट्वेंटी फाइव आ जाएगा ऊपर, माइनस उन्नीस का स्क्वायर मतलब थ्री सिक्सटी वन यहाँ पर आ जाएगा। ये आपका ए आर हो गया, ए आर का वैल्यू आ गया, मतलब नीचे तो पांच आना अनिवार्य है और इसका डबल होगा आपके ए बी का वैल्यू, ठीक है। तो बताइए भाई कितना आएगा, छह सौ पच्चीस में से तीन सौ साठ मतलब six twenty five minus three sixty one minus करने पर यहां पर चार आता है, ये बन जाएगा आपका पांच, बारह में से छह गया छह, पांच में से तीन गया तो बचा टू सिक्सटी फोर। तो यह टू सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाय पच्चीस। अब इसमें से क्या कॉमन निकलेगा, अगर मैं यहां से चार को अलग करूं तो ये वाला वैल्यू बन जाएगा छह चौबीस बार और एक छह और आ रहा है, मतलब यहां पर पच्चीस और चार दो है, ये बाहर आ जाएगा क्योंकि स्क्वायर है ना। तो ए आर जो होगा वो हो जाएगा भाई ये चार बाहर आ जाएगा दो, और ये पच्चीस का पांच बाहर आ जाएगा स्क्वायर रूट के, लेकिन सिक्सटी सिक्स बेचारा अंदर फंसा रहेगा। ये ए आर का वैल्यू है, ध्यान रखिएगा ये ए आर का वैल्यू है। ए बी का वैल्यू निकालना है तो ए बी का वैल्यू इसका दुगना होगा, इसका दुगना मतलब चार हो जाएगा ऊपर डिवाइडेड बाय पांच into square root of sixty six. Clear है, तीनों समझ में आ गया। पहले कंडीशन में हमने यहां देखा जब ये नाइंटी डिग्री है तब क्या करना है, तो डायरेक्टली आप राइट एंगल ट्रायंगल जो सिमिलैरिटी में हमने जो रिजल्ट यूज किए थे वो सारे रिजल्ट यहाँ पे लग जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में भी जब हम डिस्कस करेंगे टेंजेंट्स में सेम प्रॉब्लम, वहां पे भी राइट एंगल ट्रायंगल जो सिमिलैरिटी में डिस्कस किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें कनेक्टेड है, ऐसा नहीं कि एक चीज हम वहां पढ़े वहीं पे यूज होगा, geometry इनफैक्ट पूरा मैथमेटिक्स कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, अगर ये नाइंटी डिग्री है या दो मिडल ट्रायंगल्स, दो राइट एंगल ट्रायंगल्स मिलाकर जब बन रहा है तब क्या करना है, और जब कुछ भी काम नहीं कर रहा है तब क्या करना है, स्क्वायर रूट में वैल्यूज है तब क्या करना है, सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। एक बात आप नोट करिएगा कि ऐसा कंडीशन कब होता है कि जब दोनों सर्कल्स मीट करें, तो ऐसा कंडीशन तब होता है जब डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर जो है वो दोनों रेडियस के डिफरेंस से बड़ा हो, लेकिन दोनों रेडियस के सम से बड़ा हो। ऐसे कंडीशन में ही इस तरीके का डायग्राम बनता है। जैसे देखेंगे आप यहां पर दस सेंटीमीटर जो है ये इन दोनों के डिफरेंस से बड़ा है और इन दोनों के सम से छोटा है। ऐसे कंडीशन में ही इस तरीके का डायग्राम बनता है। यदि ये जो 10 जो डिस्टेंस था इससे बड़ा हो गया तो ये दोनों सर्कल्स इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, ट्रायंगल नहीं बन पाता इस तरीके से उस कंडीशन में। ट्रायंगल का ही कंडीशन है एक तरीके से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बारे में मैं और डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा जब हम कॉमन टेंजेंट्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है two intersecting circles have a common chord of length 32 centimetres, the radii of the of them are 34 and 65, find the distance between the centres. अब देखिए अभी तक हम common chords निकालने की बात कर रहे थे, लेकिन अब यहां पर थोड़ा सा आसान हो जाता है जब डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर निकालने को बोला गया, क्योंकि देखिए ये ठीक उल्टा प्रश्न है कि आपको यहां पर common chord की लंबाई दी हुई है, बोला है कि दो इंटरसेक्टिंग सर्कल्स है, इसका एक common chord है, ये common chord की लंबाई है 32, तो जो सेंटर से इसको कनेक्ट करने वाली लाइन होगी, मान लेते हैं ए बी है, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, तो सेंटर से कनेक्ट करने वाली जो लाइन है ये सिमेट्रिक फिगर बनाती है ऊपर नीचे, मतलब अगर पूरा का पूरा 30 है तो ऊपर 16 होगा, ऊपर 16 होगा और नीचे भी इस तरीके से 16 बन जाएगा, करेक्ट। ऊपर और नीचे दोनों के दोनों 16 बन जाएंगे, ऊपर नीचे दोनों के दोनों 16, ये भी 16 और ये भी 16 बन जाएगा, यहां से लेकर यहां तक का लंबाई बराबर। दूसरी बात आपको समझनी होगी कि यहां पर जो रेडियस दिया है, एक 34 दिया है तो दूसरा 65 दिया है, मतलब 34 का मतलब ये वाला 34 है और दूसरा वाला यहां पर 65 दिया हुआ है, ठीक। तो अभी तक जितने भी प्रश्न हम दिखे, तीन प्रकार के प्रश्न देखे हमने इसमें, जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि ये ए आर वाली लंबाई को कैसे निकालना है। अब जब ए आर दिया हुआ है और पी क्यू निकालना है, ये थोड़ा सा आसान हो जाता है क्योंकि डायरेक्टली आप पाइथागोरस थ्योरम से पी आर निकाल सकते हैं और आर क्यू निकाल सकते हैं। जिसमें अगर आप गौर से देखें तो यहाँ ट्रिपलेट वैल्यू सेट है, वैल्यूज जो है आपके यहाँ पर इंटीजर में, तो ट्रिपलेट को यूज करना मत भूलिए। 16 और 65 देखते साथ समझ में आता है 16, 63, 65 ट्रिपलेट होता है, मतलब ये जो आर क्यू है, आर क्यू का लंबाई 63 होगा यहां से लेकर यहां तक की लंबाई, ठीक। जब पी आर निकालना है तो पी आर में आप देखिए 16 एक वैल्यू है, 34 दूसरा वैल्यू, तो अगर मैं यहां पर इसको काट लूं तो ये बन जाएगा 8, दूसरा बन जाएगा 17, और 8 15 17 ट्रिपलेट होता है, आप जानते हैं, इसका दुगना हुआ, इसका दुगना हुआ तो 15 का भी दुगना यहां पर 30 आएगा, मतलब ये जो साइड है पी आर, इसकी लंबाई जो है ये 30 है, तो पूरा का पूरा पी क्यू जो है यही तो डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर है। एक पी आर है जो कि 30 है, एक क्यू आर है जो कि 63 है, दोनों को जोड़ने पर कितना आएगा 93, तो D is the correct answer for this question. Clear यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखते हैं। यहां पर दिया हुआ है the length of two perpendicular chords of circle respectively 2A and 2B, if distance between the point of intersection from the centre is C then what is the radius. देखिए यहां पर इस प्रश्न को थोड़ा समझना क्या दिया हुआ है। दो Chord है, इन दोनों Chord की लंबाई जो है, एक का लेंथ अगर 2A है तो दूसरे का लेंथ टू बी दिया हुआ है। अगर यहां कहीं पे सेंटर है, इस सेंटर से यहां तक की जो दूरी है ये सी दिया हुआ है। आपको क्या निकालने को बोला गया है, आपको रेडियस निकालने को बोला गया, सर्कल का रेडियस, यहां से लेकर यहां तक का लेंथ आर रेडियस निकालने को बताया, पूछा गया आपसे। तो देखिए जब भी यहां प्रश्न तो समझ में आ गया, दो लंबवृत्त जीवाएं हैं, यानी कि ये दोनों 90 डिग्री पर एक दूसरे को काट रहे हैं और यहां पर रेडियस निकालने को बोला गया। तो डायरेक्ट आप इसका शॉर्ट ट्रिक याद रखिए, रेडियस बराबर हो जाता है square root of A square plus B square, यानी दोनों की लंबाई प्लस ये वाला जो सी स्क्वायर है डिवाइडेड बाय टू, ये इसका रिजल्ट होता है। इसको थ्योरम के तहत आप याद रखिए, चाहे इसको इस तरीके के पैटर्न में सवाल पूछा जाए जो कि आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, या कुछ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आ जाए, तो दोनों में आपसे सवाल सॉल्व हो जाना चाहिए। बी जो है सवाल का सही उत्तर है। कैसे है, कई लोगों को डाउट आ रहा होगा, तो मैं एक बार आपको यहाँ पर दिखा देता हूं इसका प्रूफ कैसे है। यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर यहाँ पर प्रूफ दिया हुआ है, देखिए OM जो है परपेंडिकुलर है एबी के। हमने क्या किया, कंस्ट्रक्शन किया। सबसे पहली बात एबी और सीडी ये दोनों के दोनों दो Chords हैं, पूरा का पूरा Chord है, इसका लंबाई आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा टू ए दिया हुआ है, और साथ में यहां से लेकर यहां तक का लंबाई टू बी है। हम यहाँ पे कंस्ट्रक्शन क्या करते हैं, हम बनाते हैं ओ एम और ओ एन, ये दोनों हमने क्या किया, परपेंडिकुलर बना दिया ए बी पर और सी डी पर। जैसे आप परपेंडिकुलर बनाएंगे तो ऊपर वाला हिस्सा ए हो जाएगा, नीचे वाला हिस्सा जो है ये भी ए हो जाएगा, साथ में ये जो एन सी है ये भी बी हो जाएगा और एन डी जो है ये भी बी हो जाएगा। क्योंकि पहला थ्योरम जो इस वीडियो के स्टार्टिंग में हमने देखा था, किसी एक Chord पर आप परपेंडिकुलर बनाते हैं तो Chord को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। ठीक है, चलिए यहां से दो ट्रायंगल बन जाएंगे, एक ट्रायंगल ए एम ओ, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो आर ओ एम स्क्वायर आ जाएगा, ओ एम स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा जो कि है R square minus A square Pythagoras theorem से। दूसरा ओ एन डी ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा आपको, O N D, O N D में ओ एन का स्क्वायर आ जाएगा R square minus B square. अब देखिए यहां से आपको समझना होगा जितना ओ एम है उतना ही पी एन भी है, मतलब चाहे मैं ओ एम लिखूं चाहे ओ एन लिखूं, क्योंकि ये रेक्टेंगल है। कैसे रेक्टेंगल है देखिए भाई, यहां से ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री गिवन है क्योंकि दो परपेंडिकुलर Chord है, तो चौथा वाला एंगल अपने आप 90 डिग्री होगा। चारों एंगल 90 डिग्री का मतलब रेक्टेंगल, तो जितना OM होगा उतना PN होगा। ऑपोजिट साइड जो होते हैं रेक्टेंगल में, ठीक है, आयत में दोनों के दोनों जो विपरीत भुजाएं होते हैं बराबर होती हैं, तो जितना OM होगा उतना PN होगा। तो PN square, OM square कह लो या PN स्क्वायर कह लो, दोनों के दोनों यहां पर बराबर हो जाएंगे, यानी ये भी R square minus A square के बराबर होगा। PN लेने की आवश्यकता क्या थी, देखिए आप थोड़ा सा गौर से देखिएगा, आप ये PN है, ये आपका PN है, ये आपका ON है। अब इस ट्रायंगल को देखिए, ONP triangle, ONP triangle में ये हाइपोटेन्यूज है C, ON का वैल्यू है हमारे पास, PN का वैल्यू है, तो एक बार और पाइथागोरस थ्योरम लगा लीजिए। पाइथागोरस थ्योरम लगाकर जैसे ही सॉल्व करोगे तो यहाँ R का वैल्यू आ जाएगा A square plus B square plus C square divided by two का होल, होल का स्क्वायर रूट। क्लियर है? तो इसके ऊपर आपका प्रश्न वैल्यूज देकर भी आपसे पूछा जा सकता है कि इस Chords का वैल्यू सेंटर से इसका डिस्टेंस दिया है, रेडियस कैसे है फाइंड करिए, ठीक है। दोनों Chords का लेंथ, सेंटर से इसका डिस्टेंस, इस तरीके से भी प्रश्न बन सकता है। तो उसको भी आप एक थ्योरम के तहत याद रखिए, क्योंकि एग्जाम में बार-बार इस तरीके प्रश्न आते हैं तो यहाँ पर बार-बार आप सॉल्व नहीं करेंगे, थ्योरम जितना आप याद कर सकते हैं उतना ही आपका फास्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया बी उत्तर कैसे। अब देखिए इस सवाल में भी प्रीवियस ईयर सवाल है, इसके ऊपर भी क्या थ्योरम है मैं आपको बता देता हूं पहले। Chords A B and C D intersect at 90 degree, A B C D जो है 90 डिग्री पर मीट करता है। साथ में बोला गया ए डी का लंबाई जो है ये कितना है, 16 है, और जो बी सी है, बी सी की लंबाई जो है इसका लंबाई 30 है। आपको रेडियस निकालना है, तो रेडियस क्या होता है, रेडियस हो जाएगा भाई ए, ए, ए डी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर, इसका स्क्वायर रूट ले लेना, डिवाइडेड बाय 2, ये उत्तर होता है। देखिए एक्चुअल थ्योरम क्या था, तो एक्चुअल थ्योरम जो था वो ये था, सवाल जो आपके एग्जाम में बन चुका है वो बन चुका है ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर प्लस ओ डी का स्क्वायर, इसका स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2। इसके ऊपर प्रश्न पूछा जा चुका है, लेकिन इसके ऊपर प्रश्न नहीं पूछा गया। तो एक्चुअली जो रेडियस होता है वो ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर प्लस ओ डी का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, इस बार 2 बाहर आता है। पिछले वाले में जो था 2 अंदर था, लेकिन इस वाले में जो है 2 बाहर है, इसका नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये थ्योरम था जिसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, लेकिन अगर आप इस चीज को देखें तो एक्चुअली ये राइट एंगल ट्रायंगल है, और ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ डी का स्क्वायर, इन दोनों को कंबाइन करके हम लिख सकते हैं ए डी का स्क्वायर, और ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर, इन दोनों को कंबाइन करके हम लिख सकते हैं सी डी का स्क्वायर, ठीक, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है ना, तो पाइथागोरस थ्योरम से आप इस चीज को रिप्लेस कर सकते हैं। इसी के तहत आप यहां पर ये रेडियस निकालने की बारी आएगी, तो ये हो जाएगा 16 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर और होल डिवाइडेड बाय 2। तो देखिए इसमें 2 स्क्वायर छुपा है, इसमें भी 2 स्क्वायर छुपा है, दोनों 2 स्क्वायर को बाहर निकालेंगे तो 2 और 2 कट जाएगा, बचा 8 का स्क्वायर प्लस 15 का स्क्वायर का स्क्वायर रूट। तो ये 2 और ये 2 तो कट ही गए। अब देखिए 8 15 17 ट्रिपलेट होता है, 8 15 17 ट्रिपलेट होता है, 8 15 के साथ 17 ट्रिपलेट होता है, मतलब रेडियस क्या है, रेडियस है 17। इस पूरे के पूरे सर्कल का आपने वृत्त निकाल दिया, रेडियस निकाल दिया, रेडियस निकल गया है यदि, और वृत्त के आपसे क्या पूछा गया है, क्षेत्रफल पूछा गया है, तो क्षेत्रफल निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, क्षेत्रफल बड़ी आसानी से निकल जाएगा क्योंकि पाई आर स्क्वायर क्षेत्रफल होता है, तो 17 का स्क्वायर मतलब 289 पाई जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। 289 पाई मतलब कि बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर है, ठीक है। तो क्या पूछा जा चुका है एग्जाम में उसके ऊपर मैंने बात कर लिया, तो यहां पर आप रिजल्ट को नोट डाउन कर लीजिएगा। एक बार रिजल्ट मैं आपको दिखा देता हूं। जब भी दो Chords 90 डिग्री पर मीट करते हैं पॉइंट पी पर, इसका लेंथ एपी का लेंथ ए दिया हुआ है, पीबी का लेंथ बी दिया हुआ है।
पीसी, पीडी और पीसी का लेंथ सी और डी दिया हुआ है। ऐसे कंडीशन में जो रेडियस होता है, रेडियस का वैल्यू होता है A square plus B square plus C square plus D square का square root whole divided by two होता है। टू इस बार बाहर होता है। पिछले वाले में आप ध्यान दीजिएगा कि ए टू ए जो था पूरा Chords का लेंथ था, टू बी पूरे Chords का लेंथ था, और जहां पर मीट कर रहे थे यहां से सेंटर का लेंथ सी दिया हुआ था। ऐसे कंडीशन में A square plus B square plus C square divided by two का होल स्क्वायर रूट होता है रेडियस। लेकिन यहां पर जब दोनों के दोनों Chords जहां पर मीट कर रहे हैं, यहां से इसके एक्सट्रीमिटीज का लेंथ दिया है ए बी सी डी, तो A square plus B square plus C square plus D, D square, इसका स्क्वायर रूट ले लेना, होल डिवाइडेड बाय टू कर लेना, ये रेडियस होगा। अब क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा चुका है तो हम एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ एसी की लंबाई जो है ये एक्स ले लिया, बीडी की लंबाई जो है वाई ले लिया। तो एक्स क्या होता है भाई, A square plus C square होता है। तो A square plus C square के जगह पे एक्स स्क्वायर लिखा जा सकता है, B square plus D square के जगह वाई स्क्वायर दिया जा सकता है। मतलब ये दोनों Chords की लंबाई यदि दे दी जाए और तब आपसे रेडियस पूछे तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। डायरेक्टली पाइथागोरस थ्योरम से X square plus Y square का स्क्वायर रूट डिवाइड बाय टू, ये सवाल हमने अभी यहां पर आपसे डिस्कस किया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। In the given figure A B is the diameter, circle C D, C D is perpendicular to A B, A B is equal to thirty, A E is equal to three, what is the length of C D? सबसे बड़ा क्लू यही दिया है कि ए बी डायमीटर है, डायमीटर मतलब सेंटर से पास होगा। दूसरी बात दिया है कि सी डी जो है परपेंडिकुलर है भाई, सी डी परपेंडिकुलर है। तो अब आप समझिए यहां पर ये ए बी जो है ये सेंटर से पास हो रहा है और सेंटर से जब आपने सी डी पर परपेंडिकुलर बनाया तो यही सी डी को दो बराबर हिस्सों में बांटेगा, मतलब जितना सीई उतना ईडी। क्लियर। अब एक और इंफॉर्मेशन जो दिया है वो लेंथ के तहत ये दिया है कि ए से लेकर बी तक का जो टोटल डिस्टेंस है ये तीस है। एई की लंबाई कितनी है, थ्री है, और ईबी की लंबाई जो है ये सत्ताईस है, ट्वेंटी सेवन। तो आप लोग जानते हैं कि जब दो Chords मीट होती है, डायमीटर का मतलब क्या है, एक Chords ही तो है। जो सबसे बड़ा Chords होता है किसी सर्कल का ये डायमीटर होता है। ये हमने पहले वीडियो में, पिछले वीडियो में डिस्कस किया था जब डेफिनेशंस देख रहे थे। तो यहां पर भी दो Chords जब मीट हुए तो AE मल्टीप्लाइड बाय ईबी जहां पर भी मीट होते हैं बराबर सीई मल्टीप्लाइड बाय ईडी होगा। अब सीई और ईडी दोनों के दोनों सेम है, तो चाहे आप सीई लिखिए या ईडी लिखिए, इन दोनों को हम सीई का स्क्वायर बना लेते हैं। एई का वैल्यू तीन है और ईबी का वैल्यू कितना होगा, देखिए डायमीटर तीस था जिसमें से एई का वैल्यू तीन है, तो पूरा का पूरा यहाँ सत्ताईस बचेगा, और सत्ताईस का मतलब इक्यासी, ये सीई का स्क्वायर है, मतलब सीई बराबर नौ होगा क्योंकि ये नौ का स्क्वायर है तो सीई नौ है। अब सीई मतलब यहां से लेकर यहां तक की लंबाई नौ है, तो पूरा का पूरा सीडी कितना हो जाएगा, ये भी नौ बन जाएगा, और नौ प्लस नौ मतलब यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है बन जाएगी अट्ठारह, मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है ptolmy's theorem, उसको समझ लेते हैं इस सवाल के लिए पहले।
तो ptolmy's theorem आप यहां पर नोट डाउन करेंगे। टॉलमीस ने क्या कहा है कि अगर ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, चक्रीय चतुर्भुज आपको दिखाई दे रहा होगा ए बी सी डी, चक्रीय चतुर्भुज में ए बी सी डी जब है तो ए इसकी लंबाई है ए बी की, स्मॉल बी बी सी की लंबाई है, स्मॉल सी सी डी की लंबाई है, स्मॉल डी डी ए की लंबाई है। डायगोनल की लंबाई दी हुई है एक्स और वाई, डायगोनल की लंबाई दी हुई है एक्स और वाई। तो टॉलमी ने क्या कहा है कि जो विकर्ण होते हैं, विकर्ण का जो गुणनफल होता है AC multiplied by BD, ये बराबर होता है विपरीत दिशाओं में जो दो साइड्स हैं यानी ए बी और सी डी का प्रोडक्ट प्लस बी सी और डी ए का प्रोडक्ट, मतलब कि A into C plus B into D, A into C plus B into D बराबर हो जाएगा एक्स वाई के, तो एक्स इंटू वाई हो जाएगा A into C plus B into D. यहां तक क्लियर, बातें समझ में आ रही? चलिए, यही ptolmy's theorem कहता है। अब इसी के तहत यहां से इस क्वेश्चन को देखिए, क्योंकि यह सवाल जो है टॉलमीस के ऊपर, थ्योरम के ऊपर बेस्ड है। यहां देखिए दिया हुआ है एबीसी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसमें साइड जो है वो ए यूनिट है। P is any point on the minor arc AB of the circumcircle, P A plus B B निकालना है। तो देखिए यहां पर इस समबाहु त्रिभुज है एबीसी, एबीसी अगर समबाहु त्रिभुज है जिसके प्रत्येक भुजा ए यूनिट है, मतलब ए बी का लंबाई भी ए यूनिट, ए सी की लंबाई भी ए यूनिट, बी सी की लंबाई भी ए यूनिट। साथ में बोला गया पी जो है ये लघु चाप, ठीक है, लघु चाप मतलब ये छोटे वाले माइनर वाले चाप पर एक बिंदु है पी। अब P A plus P B का वैल्यू निकालना है पीसी के टर्म्स में, जो कि यहां पर ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब यहां पर आपको एक चीज देखना होगा कि मैं आपको दो यहां पर अप्रोच बताऊंगा, पहले जो ptolmy's theorem के तहत, दूसरा उससे भी शॉर्टर तरीका आपको बताऊंगा, ठीक है। समझिएगा आप थोड़ा यहां पर चीजों को। पी जो है इस चाप पर कोई भी बिंदु है, कोई भी बिंदु है, ठीक है। तो अगर मैं इस पूरे क्वाड्रिलेटरल की बात करूं तो पी ए सी बी एक चक्रीय चतुर्भुज है कि नहीं? ए बी सी जो है ये तो साइक्लिक मतलब कि था ही था, लेकिन पी भी जब एक पॉइंट आ गया तो पी ए सी बी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन गया। इसमें जैसे ही साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना तो P A multiplied by B C, तो पी ए और बी सी जो है वो ऑपोजिट साइड्स है, तो P A multiplied by B C plus यहां से A C multiplied by A C के साथ में आपका ऑपोजिट साइड पी बी आएगा, तो यहां पर P B multiplied by A C होगा। ये दोनों बराबर हो जाएगा किसके, पीसी और ए बी के बराबर हो जाएगा, तो पीसी मल्टीप्लाइड बाय ए बी होगा। अब चाहे आप ए बी सी की बात करें, चाहे ए सी की बात करें, चाहे ए बी की बात करें, ये तीनों के तीनों जो है ये आपके इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड्स है। इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड्स होने पर तीनों के तीनों ए हो जाएंगे, मतलब इसका वैल्यू भी ए है, P A into A plus P B into A is equal to P C into A होगा। ए ए ए कॉमन निकालने पर ए निकलेगा तो यहां पर आ जाएगा P A plus P B, ये हो जाएगा पीसी इंटू ए। ये ए और ए तो कट गया, मतलब पी ए प्लस पीबी क्या हो गया, ये हो जाएगा पीसी, ये हो जाएगा पीसी, ठीक है। तो पी ए प्लस पीबी क्या है, पीसी के बराबर है, यानी डी इसका सही उत्तर होगा। अब एक और छोटा तरीका मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। जब भी आपको, मैंने पहले भी बताया है आपको कई बार, ठीक है, जब भी आपको इस तरीके का बता दिया जाए कि कोई बिंदु है, कोई बिंदु दिया हुआ है, है ना, एनी पॉइंट दिया हुआ है, तो एनी पॉइंट का मतलब जरूरी थोड़ी है वो यहां पर रहे, ए बी चाप पर बोला है तो मैं क्या करूंगा, पी पॉइंट को ए के ऊपर ले लूंगा, मतलब पी को मैं कहीं और नहीं बल्कि ए के ऊपर ले लेते हैं। जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो पी ए, पी और ए एक बिंदु बन गया, मतलब पी ए की लंबाई जो है तो जीरो हो जाएगी। तो पीबी की लंबाई आपको निकालना है, तो देखिए भाई पीबी अब क्या हुआ, पी जैसे ही आपने उठा के यहां ले आए तो पीबी जो है वो ए बी के बराबर हो गया, मतलब पीबी की वैल्यू जो है वो हो गई ए। अब उत्तर में आपके पास पीसी दिया हुआ है, तो पीसी कहाँ है, अब पी इसी बिंदु पर है तो पीसी की लंबाई भी तो ए ही है, मतलब पीबी ले लीजिए और पीसी ले लीजिए, दोनों के दोनों ए है, मतलब यहां से ये पीसी के बराबर है, तो दो तीन पांच तो गलत हो जाएगा, केवल यहां पर जो डी ऑप्शन है ये आपको उत्तर देगा कि ये इसका लंबाई भी ए है और जो पूछा गया उसका लंबाई भी ए है, तो डी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर। चलिए अगला सवाल यहां दिया हुआ है, ए बी की लंबाई तीस है, ए बी की लंबाई जो है तीस है, मतलब यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है ये थर्टी दिया हुआ है। साथ में दिया हुआ है सी डी की लंबाई जो है वो ट्वेंटी फोर है, मतलब ट्वेंटी फोर ये वाली लंबाई है, यहां से लेकर यहां तक की लंबाई। आपको एम एन की लंबाई चाहिए, एम एन की लंबाई। थोड़ा सा अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स है, ठीक है, ये आपको गिवन कंडीशन है कि ये दोनों सर्कल जो है एक्चुअली कॉन्सेंट्रिक है, इसको आप नोट डाउन करिएगा। ये, ये दोनों जो सर्कल है कॉन्सेंट्रिक होंगे। कॉन्सेंट्रिक का मतलब इसका जो सेंटर है वो एक ही पॉइंट पर लाई करेगा। यहां शायद टाइपिंग एरर है, ये मेंशन करना चाहिए कि ये जो है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स है, ठीक है। फिगर के जरिए ऐसा दिया नहीं गया है, लेकिन आपको यहां पर नोट डाउन करना होगा, ये दोनों कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होंगे, ठीक है। चलिए दूसरी बात आपको समझना होगा कि यहां से अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करूं, एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करूं, ठीक है, इसको मान लेते हैं एक्स और वाई, एक्स और वाई एक परपेंडिकुलर हम इस तरीके से जैसे ही ड्रॉप करेंगे तो आपको समझना होगा कि ये परपेंडिकुलर जो है, ये टेंजेंट जो एक्चुअली इसका रेडियस हो जाएगा स्मॉल are, इसका रेडियस हो जाएगा स्मॉल are, क्योंकि देखिए अगर आप परपेंडिकुलर बनाएंगे, ये टेंजेंट का काम कर रहा है, तो टेंजेंट जो होता है वो रेडियस के परपेंडिकुलर होता है, ये हमने पिछले वीडियो में देखा है। साथ में अगर यहां पर आप देखें इस आकृति में, अगर आप इसके भी परपेंडिकुलर बना रहे हैं चीजों को, चलिए इसके परपेंडिकुलर हमने बनाया, इसके भी हम परपेंडिकुलर ही बना लेते हैं। जैसे ही आप परपेंडिकुलर बनाएंगे तो इसको बराबर हिस्से में बांटेगा, मतलब अगर ये वाई डी की बात करें तो बारह होगा और यहां से वाई ए की बात करें तो ये पंद्रह होगा, यहां से लेकर यहां तक, यहां से वाई बी जो होगा ये भी पंद्रह होगा। अब स्मॉल are जो है ये तो रेडियस हो गया अंदर वाले सर्कल का, कैपिटल आर जो है बड़े वाले सर्कल का रेडियस हो गया।
तो देखिए ये ओ वाई स्क्वायर, मतलब यहाँ पर अब दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, एक ओ वाई डी एक ओ वाई बी, दो ट्रायंगल बन रहे हैं, ओ वाई डी ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, साथ में ओ वाई बी ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है। तो जो चीज कॉमन है उसके ऊपर ध्यान देंगे, ओ वाई का स्क्वायर कॉमन है तो ये हो जाएगा कैपिटल आर स्क्वायर माइनस का बारह स्क्वायर। बड़े ट्रायंगल की बात करें तो कैपिटल आर स्क्वायर माइनस का पंद्रह स्क्वायर। दोनों में हमने क्या किया, तो हमने यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम के तहत ओ वाई स्क्वायर का वैल्यू आर और यहाँ पर जो लेंथ था उसके टर्म्स में निकाल दिया। इससे फायदा क्या होगा, R square minus R square का वैल्यू हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, मतलब दो सौ पच्चीस माइनस टू ट्वेंटी फोर, मतलब ये आपका वैल्यू कितना दे देगा। देखिए एक्चुअली अगर आप समझे चीजों को बहुत आसान है कि यहाँ पर अब जो वैल्यू है पंद्रह का स्क्वायर जो है, अगर मैं यहाँ पर इसका रेशियो ले लूँ, तीन से काटूं तो पाँच और चार आ रहा है, मतलब तीसरा वाला तीन बनेगा, और इसका तीन गुना इसका तीन गुना है तो ये इसका भी तीन गुना, मतलब ये बन जाएगा आपका नौ का स्क्वायर। अब ये है भाई आर का स्क्वायर माइनस आर का स्क्वायर, ट्रिपलेट के जरिए आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखिए ये भी तो कैपिटल आर है, ये भी तो कैपिटल आर है, अगर मैं ओ से एम को जोड़ दूं तो ये भी तो कैपिटल आर ही होगा। और अगर यहां से एम एक्स का वैल्यू हम निकालें, एम एक्स का वैल्यू हम निकालें तो ये एम एक्स स्क्वायर के बराबर है, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल यहां भी बन रहा है। आप अगर ओ एम एक्स को देखेंगे तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें R square minus R square M X का स्क्वायर हो जाएगा। तो एम एक्स कितना हो गया, एम एक्स का वैल्यू हो जाएगा भाई ये एम एक्स होगा, एम एक्स का वैल्यू हो जाएगा स्क्वायर रूट, मतलब कि ये नौ के बराबर हो गया, मतलब अगर ये नौ का वैल्यू है तो एम एन का वैल्यू पूरा का पूरा यहां से यहां तक जो है वो अट्ठारह हो जाएगा, क्योंकि मिड पॉइंट पर जाके मीट कर रहा है और ये Chords है, ठीक है, और क्योंकि परपेंडिकुलर बनाया था तो परपेंडिकुलर Chords को दो हिस्सों में बांटता है, तो अगर ये नौ होगा तो ये वाला भी नौ होगा, मतलब नाइन प्लस नाइन टोटल कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, एटीन। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक आखिरी सवाल देखते हैं। यहां पर दिया हुआ है पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो कुछ इस तरीके से बन जाएगा पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर एस, ठीक है। इस पॉइंट को चारों को सर्कल पे होना जरूरी है। पी क्यू आर एस एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें पी क्यू का वैल्यू है 14.4, क्यू आर का वैल्यू है 12.8 और एस आर का वैल्यू है 9.6। आपको निकालना है यहां पर पी एस का वैल्यू, तो इसका वैल्यू निकालना है, इसको मान लेते हैं एक्स। साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये दिया हुआ है कि पी आर जो है बाइसेक्ट करता है क्यू एस को, पी आर जो है, पी आर बाइसेक्ट करता है क्यू एस को, मतलब क्यू एस को ये बाइसेक्ट कर रहा है तो ये दो बराबर हिस्सों में इसको बांट रहा है, ठीक है।
अब समझिएगा यहां से थोड़ा सा, इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अगर ये पॉइंट ओ पर मीट कर रहा है तो देखिए, अगर ये बाइसेक्ट हुए, जैसे ही बाइसेक्ट हुए तो बाइसेक्ट कौन कर रहा है? सिंपल लाइन में अगर आप इसका सॉल्यूशन पूछे, बाइसेक्ट कौन कर रहा है? पीआर बाइसेक्ट कर रहा है। तो पीआर को आप इस तरीके से बढ़ा देना, पीआर को बहुत लंबा कर देना, क्योंकि पीआर ने क्या किया, इसको दो हिस्सों में काट दिया। मतलब इसको आप समझ लीजिएगा कि ये तलवार है, इसने दो हिस्सों में बांट दिया। अब जैसे ही दो हिस्सों में बांटा तो यहां पर इन दोनों का प्रोडक्ट इक्वल होता है, मतलब 9.6 इंटू एक्स जो है ये बराबर हो जाएगा 14.4 इंटू 12.8। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और इसको याद रखने का तरीका ये है, किसने काटा, इसने काटा, इसने काटा तो इसको लंबा कर दीजिए, इसके दोनों तरफ जो वैल्यूज है x into nine point six, fourteen point four into twelve point eight, इन दोनों का प्रोडक्ट इक्वल होगा। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और जब एग्जाम में आया था तो काफी लोग को बहुत डिफिकल्ट लगा था, बट ये सवाल एक्चुअली है आसान, बस इसको एक्सटेंड कर दीजिए, दोनों तरफ जो वैल्यूज दिख रहा है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए तो इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है इसके बारे में भी मैं डिस्कशन करूंगा। 14.4 को ऐसा ही रख लेते हैं, 12.8 डिवाइडेड बाय 9.6। देखिए 3.2 का ये 3 टाइम्स है, ठीक है, 3.2 इंटू थ्री है और ये 3.2 इंटू फोर है। 3 से अगर काटोगे इसको तो 4 बार कटेगा, 12 से फिर 24 आ रहा है तो यहाँ पर 8 टाइम्स जाएगा, ठीक है, और यहाँ से 4 से इसको मल्टीप्लाई किया जाए तो 32, 19.2 इसका वैल्यू आ रहा है, 19.2 यानी कि इसका सही उत्तर हो जाएगा 19.2। ऐसा क्यों हो रहा है इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए आपको यह समझना होगा कि ये एक्चुअली मीडियन हो गया। ट्रायंगल पी एस क्यू में ये जो पी ओ है ये मीडियन बन गया। मीडियन का मतलब अगर इसका एरिया ए है तो इसका एरिया भी ए होगा। साथ में जो आर ओ है ट्रायंगल पी एस क्यू में पी आर ओ जो है ये मीडियन बन गया। मीडियन बनने का मतलब इसका एरिया पी है तो इसका एरिया भी पी है, यानी कुल मिलाकर ये जो ट्रायंगल है पी एस आर और ये जो ट्रायंगल है पी क्यू आर, इन दोनों का कंबाइंड एरिया सेम हो गया। तो अगर यहां पर इस ट्रायंगल की बात करूं, ये एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल जो है 180 डिग्री माइनस थीटा होगा, होगा कि नहीं होगा? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ना, तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में ये एंगल थीटा तो पीछे वाला एंगल 180 माइनस थीटा होता है, ये हम जानते हैं, ये हमने पिछले वीडियो में कवर किया। साथ में ट्रिग्नोमेट्री में हमने ये चीज डिस्कस किया था, साइन थीटा बराबर होता है साइन 180 डिग्री माइनस थीटा। इसी चीज के फायदा उठाते हुए ये प्रश्न बना हुआ है कि साइन थीटा साइन 180 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है, क्योंकि जब आप इस ट्रायंगल के पूरे का पूरा एरिया कैलकुलेट करेंगे तो वो होता है half into product of side, मतलब x into nine point six into sine theta, तो ये ए प्लस बी का वैल्यू है। दूसरे तरफ से आप आएंगे तो x, ये, ये इसका जो एरिया है ए प्लस बी इसका भी एरिया है, जिसमें कि हाफ इंटू 14.4 इंटू 12.8 मल्टीप्लाइड बाय साइन 180 डिग्री माइनस थीटा होता है। साइन थीटा साइन 180 डिग्री माइनस थीटा कट गया, इसलिए डायरेक्टली इन दोनों का प्रोडक्ट इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर होगा। ठीक, समझ लीजिएगा, यहां पर थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं एक बार और डिटेल में। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में बीडी और एसी दो डायगोनल है, such that AO is equal to AC है, एओ और ओसी बराबर है। तो मैंने आपको याद करने का तरीका क्या बताया है, अगर एओ ओसी बराबर है मतलब इसने काटा, किसने काटा, बीडी ने काटा, तो ये तलवार का काम कर रहा है, तलवार है तो x into Y, x into Y बराबर जेड इंटू डब्ल्यू होगा, ठीक है। रिजल्ट प्रूफ कैसे आया तो उसके बारे में भी डिस्कस कर लेता हूं कि अगर ये थीटा है तो ये 180 डिग्री माइनस थीटा होगा, और क्योंकि ये मीडियन का काम कर रहा है, बीओ और ओडी जो है मीडियन का काम कर रहा है, तो जितना एरिया इसका होगा एबीओ का, उतना एरिया बीसीओ का होगा, मतलब ये ए है तो ये भी ए। साथ में अगर ये वाले ट्रायंगल में आओगे तो यहाँ पर जितना एओडी का एरिया होगा उतना सीओडी का एरिया होगा, ये बी तो ये बी भी, यानी कुल मिला के ट्रायंगल बीएडी का एरिया, ट्रायंगल बीएडी का एरिया भी ए प्लस बी है, ट्रायंगल बीसीडी का एरिया भी ए प्लस बी है, मतलब दोनों का एरिया इक्वल हो गया। और ट्रायंगल का जो एरिया वाला वीडियो था उसमें हमने डिस्कस किया है कि किसी भी ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो half into product of side multiplied by sine of included angle होता है। तो जब इस ट्रायंगल की एरिया निकालना है तो वो हो जाएगा half X Y into sine theta. यहां पर इस वाले ट्रायंगल का एरिया हो जाएगा half Z into W multiplied by sine 180 degree minus theta, क्योंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में अगर एक एंगल थीटा है तो उसके पीछे वाला एंगल 180 डिग्री माइनस थीटा होता है। इसके तहत साइन थीटा साइन 180 डिग्री माइनस थीटा कट गया तो एक्स वाई बराबर जेड डब्ल्यू हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से नोट बनाइए, इसका नोट्स बनाइए। पीडीएफ जो है आपको मैं Competition Community के वेबसाइट और ऐप दोनों में मिल जाएगा। कैसे, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से आप उसको विजिट कर सकते हैं वेबसाइट को, या ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां आपको मिल जाएगा ये सारी नोट्स। बेहतर ये होगा कि आप खुद से लिख कर नोट्स बनाइए, क्योंकि खुद के नोट्स जो है वो एग्जाम टाइम में अच्छे से याद रहते हैं। चलिए, इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं इस वीडियो को रोकता हूं। वीडियो अगर पसंद आया है तो सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से जो बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ हम यहाँ पर इस वीडियोस को आपके लिए बना रहे हैं, हमारा मोटिवेशन और हाई रहता है कि आपके लिए और अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड करें। चलिए, थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही। geometry का एक फाइनल पार्ट बचा हुआ है जिसमें हम टेंजेंट डिस्कस करेंगे, जो कि इसका geometry सीरीज का लास्ट वीडियो होगा। थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही।